नमस्कार दोस्तों, Khanderao को ढूंढने निकल पड़ी Ahilya को जब शस्त्रशाला में हलचल दिखाई देती है और वो शस्त्रशाला में देखने जाती है, तब सामने Khanderao को देखकर Ahilya की आंखें खुली की खुली रहती है, क्योंकि Khanderao शस्त्रशाला में एक कोने में बैठा हुआ Ahilya को दिखाई देता है। और Khanderao की ये हालत देखकर Ahilya को तो यही लगता है कि Khanderao ज़रूर शराब पीकर, शराब का नशा करके बैठा है। ये देखकर Ahilya को बहुत दुख होता है और वो Khanderao से कहती है, अगर मैंने अपनी आंखों से ये देखा नहीं होता तो शायद मुझे इस बात पर भरोसा नहीं होता। अगर आपको शराब की आदत छोड़नी ही नहीं थी तो आपने मुझसे वादा ही क्यों किया और क्यों कहा आपने कि मुझसे बढ़कर आपके लिए इस दुनिया में कोई नहीं है। मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी, उससे अच्छा तो आप मेरी जान ले लेते, खंजर भोंक देते मेरे सीने में। ऐसा कहकर Ahilya रोते रोते वहाँ से निकलने लगती है। उतने में ही वहाँ हरकू रानी साहेब हाथ में खाने की थाली लिए आती है। दोस्तों, Ahilya को तो यही लग रहा है कि Khanderao शराब पीकर उस हालत में शस्त्रशाला में बैठा है, लेकिन नहीं दोस्तों, Khanderao ने अपना वादा निभाया है। Khanderao ने शराब नहीं पी है। शराब की लत की वजह से Khanderao को जो परेशानी हो रही थी, जो शराब पीने का मन हो रहा था, उस तलब को छुपाने के लिए, अपने मन से दूर भगाने के लिए Khanderao शस्त्रशाला में जाकर अपने ही शरीर को तकलीफ दे रहा था, अपने ही शरीर पे वार कर रहा था। और इसका कारण बस यही था कि जब Khanderao शस्त्रशाला में जाकर खुद को ही जख्मी कर रहा था, तभी जो दर्द उसे हो रहा था, उस दर्द की वजह से उसका ध्यान फिर से शराब की ओर ना जाए और वो जो उसे शराब पीने की इच्छा हो रही है, तलब महसूस हो रही है, उस पर कंट्रोल रख सके, संयम रख सके। दोस्तों, Khanderao अपनी शराब की आदत को छोड़ने का पूरा प्रयास तो कर रहा है, लेकिन अब ये देखना होगा क्या Khanderao अपनी इस बुरी आदत को छोड़ने में पूरी तरह से कामयाब होता है या नहीं। आपकी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और सीरियल के आगे की अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।